हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रहे हैं बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सा डिज़ाइन का doormat. वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो ये देखिए, हमने तीन कलर की हमने साड़ी से पट्टियाँ फाड़ ली हैं। अब इसी से हम बनाएंगे बहुत ही प्यारा सा doormat. देखिए इस तरीके से आप एक इंच की पट्टियाँ फाड़ लीजिए। उसके बाद ये देखिए ग्यारह नंबर की सिलाई ले लीजिए और यहीं से डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करते हैं। तो चलिए बनाते हैं। तो देखिए इस तरीके से हम ले, डाल लेंगे फंदे। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, हमने इसमें चौदह फंदे डाले हैं। आप इस जितने ज़्यादा बड़ा बनाना है तो आप उसी प्रकार से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे इस तरीके से धागे को आगे की साइड लाएंगे और यहाँ से देखिए इस प्रकार से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, देखिए ग्यारह बारह और एक ये तेरह, तेरह फंदे हम बुनेंगे, एक छोड़ देंगे, यहीं से पलट लेंगे। अब देखिए यहाँ से एक, अब देखिए तेरह फंदों को हम पूरा बनाएंगे। और आप लोग वीडियो को स्किप ना करें, बिल्कुल लास्ट तक देखें तभी समझ में आएगा, नहीं तो समझ में नहीं आएगा कि ये doormat कैसे बना है। अगर स्किप कर देते हैं तो समझ में नहीं आता, तो पूरा देखिए। मैं आपको बहुत अच्छे से समझाती हूँ जिससे आपको ईज़िली समझ में आ जाए, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा पूरा doormat पूरा वीडियो देखना होगा तभी समझ में आएगा। स्किप कर कर के देखेंगे तो बीच का कट जाएगा, तो समझ में नहीं आता है कि हमने कहाँ पे क्या बताया है। तो स्किप ना करें, पूरा देखें। तो इस तरीके से देखिए अब यहाँ पे हमने एक फंदा फिर से इस तरीके से छोड़ दिया और यहीं से पलट लिया। अब देखिए यहाँ से इस फंदे को हम उतारेंगे नेक्स्ट फंदे से।
हम लगाएंगे, ये देखिए येलो कलर। इस तरीके से आप कलर लगाइए, इस तरीके से खुलता नहीं है बिल्कुल भी। इस तरीके से आगे कर लीजिए और देखिए यहाँ पे इस धागे को भी आगे की साइड करेंगे। आप चाहे तो उसी में जोड़ लीजिए, लेकिन उसमें जोड़ने से क्या होता है कि ये काफ़ी फंदा हमारा मोटा बन जाता है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। तो ये देखिए छोटी छोटी टिप्स और ट्रिक्स को ध्यान से देखिए, जिससे समझ में आएगा। अगर देखेंगे नहीं तो कैसे समझ में आएगा। तो पूरा फुल वॉच कीजिए तभी समझ में आता है, स्किप ना करें। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। तो लाइक और बेल आइकन को प्रेस करें नोटिफिकेशन, जिससे मेरा डेली एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको डेली मिलता रहे, क्योंकि मैं डेली एक वीडियो अपलोड करती हूँ। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो आप डेली एक वीडियो देख सकते हैं। एक डिज़ाइन मैं डेली डालती हूँ। देखिए इस तरीके से एकदम अलग और यूनिक, किसी के डिज़ाइन से मैच ना करता है, बिल्कुल अलग मैं अपना बनाती हूँ। तो आप उस तरीके से अगर हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो इजीली जुड़ सकते हैं। अब देखिए इस फंदे को हमें नहीं बुनना है, पलट लेना है और यहीं से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ फंदे बुनेंगे, पलट लेंगे। अब देखिए अब ये आठों फंदों को हमें फिर से बुनाई करनी है। इस तरीके से सभी फंदों को हम बुनेंगे। आज मैं बिल्कुल भी स्किप करके नहीं दिखाऊंगी, पूरा दिखाऊंगी, तो आप भी पूरा फुल वॉच कीजिए जिससे समझ में आए। स्किप ना करें, नहीं तो बाद में मैसेज करते हैं कि समझ में नहीं आया। तो मैं थोड़े कम समय में आपको अच्छे से अच्छा बताती हूँ। तो जितना बताती हूँ आप पाँच छः मिनट वॉच कीजिए, क्योंकि अगर कुछ सीखना है तो पाँच छः मिनट तो वॉच करना ही पड़ेगा, अगर नहीं करेंगे तो कैसे समझ में आएगा। तो देखिए यहाँ पे अब देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे दो दो की रो बना ली और यहाँ से अपन लगाएंगे ये वाला रेड कलर। देखिए ध्यान से देखिएगा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे बुनेंगे और पलट लेंगे। अब यहीं से इन सिक्स फंदों को इस तरीके से, सॉरी छः फंदे को मैं हिंदी में बिल्कुल बताती हूँ जिससे सबको समझ में आ जाए, किसी को भी प्रॉब्लम ना हो। तो मैं कोई भी वर्ड वैसा इस्तेमाल नहीं करती हूँ, तो इसीलिए मैं छः सात करके बताती हूँ। तो देखिए इस तरीके से अब अब यहाँ पे नेक्स्ट फंदा हम उतार लेंगे। अब इस तरीके से रेड का फंदा उतारेंगे और नेक्स्ट फंदे से इस तरीके से बुनेंगे। आप ध्यान से देखते रहिए, समझ में आएगा, बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बनाने में। बहुत इजी doormat है और जितना इजी है उतना ही बहुत ही बेहद खूबसूरत सा डिज़ाइन है और बहुत इजीली बन जाता है। बिल्कुल लगता ही नहीं कि मतलब इतना इजी है कि आप समझ जाइए कि बहुत प्यारा लगने वाला doormat है। देखिए अब इस तरीके से हम यहाँ से इन फंदों को बनाएंगे। अब जो रेड फंदा हमने छोड़ा था उसी को हम इस तरीके से देखिए इस तरीके से हमें बुनना है, तो प्लीज़ मत बुनिए। अब यहाँ से देखिए अब इस तरीके से छोड़ देंगे, वो क्यों अभी दिखाते हैं किस लिए हमने इस तरीके से बताया है आपको। तो देखिए क्योंकि मैं भी बनाते बनाते मैंने इतना एक्सपीरियंस किया है कि बहुत अच्छे से आपको समझा सकें ताकि आप लोग भी बहुत खूबसूरत सा डिज़ाइन बना सकें। तो देखिए इस तरीके से हमने उतार लिया और यहीं से पलट लेंगे इस तरीके से। और यहाँ से अब नेक्स्ट फंदे से देखिए अब इस फंदे को हम इस साइड से बुनेंगे, यहाँ पे बुनेंगे और यहीं से पलट लेंगे। देखिए अब यहाँ से बुनेंगे इस तरीके से। अब इस फंदे को भी इसी तरीके से उतार लेंगे और पलट लेंगे। अब देखिए फिर से हम इस फंदे को बुनेंगे और इस तरीके से नेक्स्ट फंदे को बुनते जाएंगे। देखिए ध्यान से देखिएगा। अब यहाँ पे ध्यान से देखने की ज़रूरत है, अगर ध्यान से नहीं देखेंगे तो समझ में नहीं आएगा। तो इस तरीके से हम बुनेंगे। देखिए यहाँ पे अब देखिए इस इतने फंदे हमने बुने। अब यहाँ से हम पलट लेंगे और रेड को ब्लैक को रेड को येलो को आगे करेंगे और रेड को पीछे करेंगे। अब रेड येलो से हम एक फंदा बुनेंगे और यहीं से पलट लेंगे। सिर्फ एक फंदा ही बुनना है, तो एक फंदा बुनेंगे, पलट लेंगे। अब यहाँ से इस येलो को इस तरीके से बुन लेंगे। एक फंदा बुनेंगे और एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और यहाँ पे एक येलो बुनेंगे और पलट लेंगे। अब बाकी सभी येलो कलर को हम बुनेंगे इसी तरीके से। देखिए ध्यान से देखिए, एक मैं बताती हूँ उसके बाद आप इसी तरीके से बनाइए, स्किप ना करें। देखिए इस तरीके से बनाते रहिए। अब यहाँ पे हम इन फंदों को बुनेंगे। अब इस फंदे को जिस तरीके से हमने उसमें बताया, इस फंदे को हमें नहीं बुनना है, पलट लेना है। देखिए यहाँ से, अब यहाँ से हम बुनेंगे। एक फंदा बुन लिया और देखिए इस तरीके से अब देखिए यहाँ पे इसे नहीं बुनेंगे, पलट लेंगे। अब यहाँ से येलो को हम फिर से बुनेंगे। अब हम इस तरीके से क्यों बता रहे हैं, एकदम ध्यान से देखिएगा। अब देखिए यहाँ पे येलो बुनेंगे और यहाँ से पलट देंगे। अब यहाँ से हम ब्लैक को आगे की साइड लाएंगे और वन ब्लैक बुनेंगे। इस तरीके से वन ब्लैक बुनेंगे और पलट लेंगे। अब देखिए यहाँ पे इस ब्लैक को इस तरीके से बुन लेंगे। और वो क्यों, इसलिए कि यहाँ पे ज़्यादा टाइट ना हो, इजीली बन जाए। अब देखिए इस तरीके से हम सभी फंदों को बुनेंगे। देखिए इस तरीके से। और ये dormat इतना प्यारा है। अब इस तरीके से हम ये पूरा dormat देखिए हमें बनाना है। देखिए अब यहाँ से हम दो का एक करेंगे, फिर से हम दो का एक करेंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है। अब इसी तरीके से हम पांच फंदे घटाएंगे। अब देखिए इस तरीके से हमारी ये कली बन गई। अब यहाँ पे देखिए क्या करना है, हमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, जितने फंदे हम यहाँ पे पाँच हैं तो पाँच घटाएंगे। अगर जितना भी है हमारा उसका हाफ, जैसे बीस है तो दस घटाना है, इस तरीके से घटाएंगे। तो जितने फंदे हम यहाँ पे बंद करेंगे उतने ही फंदे हमें यहाँ पे डालने हैं और सेम प्रोसेस में हमें फिर से बनाना है। और इस तरीके से देखिए मैं पूरा बना लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। अब ये देखिए हमने इसका पूरा बना लिया है। ये देखिए, तो ये डिज़ाइन आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए अब यहाँ पे हमें क्या करना है, देखिए इस तरीके से हमने बना लिया। अब यहाँ पे हमने सिलाई नहीं की ताकि आपको अच्छे से समझा सकें। अब यहाँ से हमने स्टार्टिंग की थी तो यहाँ से एक राउंड शेप देते हुए यहाँ पे हमारा ख़त्म हो गया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इस तरीके से यहाँ पे इतना हम सिलाई करेंगे इतनी, और बाकी हम छोड़ देंगे ऊपर की कलियों को और इस तरीके से सिलाई कर देंगे। और इस जगह पे आप चाहे तो ब्लैक कलर से ही सुई से बंद कर दीजिए और चाहे तो येलो या रेड को यहाँ पे लगा दीजिए। बहुत ही प्यारा लगने वाला डिज़ाइन का door mat है।